हाय फ्रेंड्स, मम्मी किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कच्ची केरी का मुरब्बा बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। इसे आप साल भर भी स्टोर करके रखेंगे तो ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। आप एक बार हमारे तरीके से बनाएँ कच्ची केरी का मुरब्बा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। आप इसे साल भर स्टोर करके भी रखें तो ख़राब नहीं होता है। ये इतना टेस्टी लगता है, बिल्कुल खट्टा मीठा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। जब किसी को बुखार हो या मुंह का स्वाद गड़बड़ हो तब भी आप मुरब्बा खाने को दें, बहुत ही टेस्टी लगता है और मुंह का स्वाद भी बहुत बढ़िया हो जाता है। तो चलिए शुरू करें। कच्ची केरी का मुरब्बा बनाने के लिए हमने एक पाव केरी ले ली है। 250 ग्राम केरी हमने ले ली है फ्रेंड्स। ये एकदम कच्ची केरी है, ये देखिए बिल्कुल हरी हरी और अच्छी कच्ची केरी ली है हमने। सबसे पहले हम केरी को छील लेंगे। एक छीलनी से हम इसको छील लेंगे और ये सारी केरियों को हम अच्छी तरीके से इस तरीके से छील लेंगे। इसके सारे छिलके अलग कर देंगे। ये मैं छील रही हूँ। इसी तरीके से आप पहले कच्ची केरी को छील लें। सारी केरी को आप छील लें और छीलने के बाद आप कच्ची केरी के ऊपर पानी डाल दें ताकि ये काली ना पड़े। हम पानी डाल दे रहे हैं इसमें और इसमें केरी हम छील के रखते जाएंगे। ये हमने छील ली है। इसी तरीके से हम सारी केरी छील लेंगे। बाकी केरी भी हम छील लेते हैं, फटाफट छील लेते हैं। केरी को आप छीलें तो इस बात का ध्यान रखें कि आप पानी डाल दें, नहीं तो केरी का कलर चेंज हो जाता है, बहुत जल्दी काली भी पड़ जाती है। ये सारी केरी को हम इसी तरीके से छील लेंगे और पानी में डाल देंगे। छील के अच्छे तरीके से निकाल लें केरी के। ये सारी केरी हमने छील ली है, इसके हमने छिलके अलग कर दिए हैं। अब ये केरी को हम किसनी से किस लेंगे। हम सबसे पहले किसनी से किस लेते हैं। सारी केरियों को हम किस लेंगे। थोड़ी मोटी दाने की किसनी से किसें ताकि अच्छे पीसेस आएँ। देखने में मुरब्बा अच्छा दिखता है। ज़्यादा बारीक रहेगा तो बहुत ही ज़्यादा महीन हो जाएगी, इसलिए थोड़े बड़े दाने की किसनी से किसें। तो किसके तैयार कर लेते हैं हम सारी केरियों को। ये हमने किस लिया है, ये देखिए, ये हमने थोड़े मोटे दाने की किसनी से किस लिया है ताकि ये पीसेस अलग-अलग दिखें, बिल्कुल खुले-खुले से। और ये एक कढ़ाई ले ली है हमने, इसमें ये शक्कर डाल देते। शक्कर डालने के लिए हमने इसमें हाफ कप वाला मेजरमेंट का कप ले लिया है सेकंड वाला, इससे हम टू कप शक्कर डाल देंगे। ये पूरा फुल भर के ले रही हूँ मैं, टू कप शक्कर डाल रहे हैं हम। मेजरमेंट का सेकंड वाले कप से डालें ये हाफ कप वाले से। ये हमने डाल दी है शक्कर इसमें। इसी कप के नाप से हम हाफ कप पानी डाल देंगे। टू कप शक्कर ली है हमने और इसमें हम हाफ कप पानी डालेंगे। ये हमने हाफ कप पानी ले लिया है इसी कप के नाप से। अब हम इसको गैस पे रख देते हैं गर्म होने के लिए, शक्कर ये पिघल जाएगी। हम इसकी चाशनी तैयार करेंगे। हमने इसमें हाफ कप पानी डाला है ताकि ये शक्कर अच्छी तरीके से हमारी घुल जाए। ये गर्म होते ही शक्कर पिघलने लगेगी। चला लेते हैं इसको, मिक्स कर लेते हैं हम। ये शक्कर हमारी पिघल रही है, ये देखिए हमने गैस की फ्लेम तेज कर दी है। तेज आंच में इसको होने देंगे। चला देते हैं इसको, ज़रिए से हम चलाते जाएंगे। ये देखिए शक्कर अच्छी तरीके से ताकि घुल जाए। ये बहुत जल्दी बन जाती है, दस मिनट में ही तैयार हो जाएगी। ये हम चाशनी हमारी तैयार होने लगी है। ये देखिए शक्कर घुर गई है काफ़ी अच्छी तरीके से शक्कर घुर जाए। आप देखिए मैं लगातार चला रही हूँ। ये शक्कर हमारी घुर चुकी है काफ़ी कुछ अच्छी तरीके से। सिर्फ शक्कर घुर जाने दें, इसके बाद इसमें केरी डालेंगे। ये केरी हमने जो किसके रखी है वो अब हम इसमें डालेंगे, क्योंकि शक्कर हमारी अच्छी तरीके से घुर चुकी है। और ये केरी हमने जो डाली है किसके, ये भी अच्छी तरीके से चुड़ जाएगी। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं हम। इसमें आप थोड़ा सा इलायची पाउडर डालें, टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। ये इसमें एक दो चुटकी में इलायची पाउडर डाल रही हूँ, बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। आप खट्टी मीठी चीज़ बनाएं या मीठा बनाएं, उसमें इलायची का उपयोग ज़रूर करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप चाशनी को प्लेट में डाल के चेक कर लें। कम से कम तीन तार की चाशनी हमको चाहिए होती है, ताकि ये ज़्यादा जमे भी ना और थोड़ा सा लिक्विड भी रहे। शक्कर की चाशनी हमारी बढ़िया तैयार हो जाए। आप एक प्लेट में डाल के चेक कर लें। आप चाशनी डालेंगे तो एकदम ही पानी की तरह ना बहे, वैसे हमको चाशनी लेना।
इसको हम थोड़ा और पका लेते हैं। चाशनी को हमारी अच्छी गाढ़ी हो जाने देते हैं। गैस की फ्लेम हमने तेज़ ही रखी है और इसको हम लगातार चला रहे हैं। ये देखिए, ये गाढ़ी होने लगी है। हम इसको एक प्लेट में डाल के चेक कर लेते हैं और केरी भी अच्छे से जुड़ गई है। ये इसकी हमको तीन तार की चाशनी लेना है। आप उंगली अंगूठे से भी ऐसे करके चेक कर लें, आपको समझ में आ जाएगा। और प्लेट में भी एकदम डालते से नहीं बहती है तो थोड़ा सा जमने लगती है, हल्की सी गाढ़ी हो जाती है। तो हमारा मुरब्बा तैयार हो गया है। आप देखिए, ये हमारा मुरब्बा तैयार हो गया है। इसका कलर टेक्सचर देखिए आप कितना बढ़िया आया है। दिख रहा है ना हमारा मुरब्बा एकदम बढ़िया। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, एकदम खट्टा मीठा। आप बच्चों को भी दें, बड़ों को भी दें, बहुत ही पसंद करेंगे। तैयार हो चुका है हमारा कच्ची केरी का मुरब्बा। आप देखिए इसका कलर, टेक्सचर और टेस्ट भी एक नंबर आया है, बहुत बढ़िया लगता है। आप इसे साल भर स्टोर करके रखें, कांच की बन्नी में भी आप स्टोर करके रखें तो और ज़्यादा बेटर रहेगा। आप इस तरीके से बनाएं मुरब्बा, बना के देखें, तैयार करें, बहुत बढ़िया और बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। पसंद आए तो प्लीज़ सौम्या चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करें फ्रेंड्स, कैसी लगी हमारी रेसिपी।